आज यूम्यों टीवी पहुँच किया है सीरियल पटियाला बेपस के सेट पर जहां पर हो गई है बबिता की चाची की एंट्री और शोव में आते ही चाची जी ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिये हैं अजी हाँ चुकि एक थोड़ी बुजूर्ग महिला हमारे घर में आई है और उनकी सोच के हिसाब से थोड़े मिनीने कप्रे ठीक नहीं पहने तो वो शी इस रेजिंग इन इशू अबॉट इट बर ठीक है बबिता समस्ती है दोनों जनरेशन की बातों को समस्ती है क्योंकि ब हई चाची है पुराने ख्यालातों की ऐसे में उन्हें बबिता और मिनी दोनों के ही कप्रों से है प्रॉब्लम जहां एक और बबिता के कप्रों को देखकर चाची का पारा हो गया है हाई वही दूसरी और चाची ने मिनी को कपड़े चेंज करने की भी कर दी है वकालत अब बेचारी मिनी ऐसे में हो गई है मायूस और कप्रे चेंज करने को भी हो गई है रडी चाची के सामने तो मिनी और बबिता दोनों की इस टिपिटी गुम है लेकिन चाची को लेकर दोनों की बीच बहत जरूर छिड़ गई है चाची के देवर देख कर तो ऐसा लग रहा है जैसे अब बबिता और मिनी की मुश्किले बढ़ने वाली है आखिर ऐसा क्यों कर रही है चाची आईए बबिता से ही जानते है हाँ I think बबिता भी अपने लाइफ में सास एलेमेंट मिस कर रही थी तो लगता है वो पूरी तरह से चाची जी अपना सासुपना दिखाएंगी और बबिता तो विचारी as usual बहु बनकर सब बाते उनकी निभाएंगी अब देखते हैं फिर और क्या क्या होता है तो चाची सासुपना की तरह आप पर हुकम चलाना चाहती है तो क्या शो में आगे सास बहु का ड्रामा देखने को मिलेगा कि ना थोड़ा बहुत तो सब लोग बोलते हैं सास बहु का कोई ड्रामा नहीं है ये शो में फिल्हाल थोड़ा सा ट्राक है जहाँ पर हलका सास बहु का एक नोग चोग देखने को मिलेगा वेल अब देखना ये होगा कि क्या बविता और भी नी चाची जी के प्लान से बचने में हो जाएंगी काम्या या फिर शो में आएगा एक निया च्विस्ट मुंबई से अपढ़ना दिवेदी की रिपॉर्ट E24 झाल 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 झाल